आपको वेलकम करते हैं अपनी न्यू रेसिपी के साथ आज की हमारी न्यू रेसिपी है चने का पुलाव आए तो चने का पुलाव बनाना स्टार्ट करते हैं मैंने तीन प्याली चावल लिये हैं जो तकरीबं डेड़ किलो के करीब होंगे और इनको मैंने अच्छी तरीके से साफ कर लिया है अब हम इनको आदा घमटा पहले बिगोंके रख देंगे हमने एक पैन लिया है इसके अंदर शान कुकिंग ऑईल का एड़ करेंगे इसके साथ भी इसमें दो मीडियम साइज के में प्याज एड़ कर दूंगे और प्याजों को डार्क डाउंग होने देंगे मैंने अदा किलो वाइड चेने लिये हैं जिनको मैंने पहले से ही वाइल करके रख लिया है प्याज हमारे अबी ब्राउन हो रहे हैं पाइसे हमने एड़ करने हैं उसमें हैं अदरब नमक का एक चमच एक चमच जीरा चार से पांट नॉंग और थोड़ी सी पिस्यूई डा प्याज हमारा ब्राउन हो चुता है अब इसके मेर पाली डालेगे अब इसमें तुमाल स्पाइसे को एड़ कर देंगी और इसके साथ इसमें जो कटिं किये हुए टमाटर से यह भी आड़ कर देंगे अधरों को तुमाटर को अची तना इसके अंदर भिनाई कर देंगे हम देशी स्टाय से आज चनित अपलाओ बिना रही है शाला आपको बहुत पताना इदा इसके दो मिनट बनाई तरने के बाद इसके अंदर मैं चनियाट कर दूंगी और चनो को तकीब हम 10 मिनट तक पितर मैं चनियाट कर दूंगी इसके अंदर मैं पनो का ये पिकन कॉलर एड़ करूंगी इससे बहुत अच्छा प्लेवर आता है इस तोड़ा चीज हो जाता है इससे अपी इसमें मैं पॉंच साथ सबज मिखे इस तरह कटिंग कि बगएर इसके मैं राखूंगी पानी को पकने के बाद बगवाल्ड कर्ण होगया है इसपे अंदर आपने चावल एड़ करेंगे आदा पहले मैंने भी होके रखे थे चावलो का पानी सूपने तक हम इसका टूला हाई ही रहने देंगे चावलो का पानी पकना स्टार्ट हो गया है इसको पांच मिनट तक पानी के खुश्पोने तक मजीद पकने देंगे चावलो का पानी हमारा खुश्पो चुका है अब इस टाइम पर मैं इसके अंदर अचार ये गाजनु और आम का अचार था इसका दम लगाँगी इसको मिक्स कर देंगे और 10 मिनिट का हम इसके उबर दम लेएगए 10 मिनिट बाद आपसे मिलते हैं फ्रेंड्स मज़ेदार सा हमारा चने का पलाओ बनके बिलकुल रेडी हो चुका है आप इसको गर में बनाएं इन्शाला आपको बहुत मज़ा आएगा हमारी रस्पी अच्छी लगे तो इसको लाइक कीजिएगा वीडियो को शेयर कीजिएगा चैनल पर न्यू है तो चैनल क सब्सक्राइब कीजिएगा लाहाफीज